हमने पिछली ग्लास में study किया है कि किस तरह से हम real number का decimal expansion find करेंगे और उसके बाद decimal expansion find करने से हम rational number और irrational number में किस तरह से difference पता करेंगे आज की class में हम देखेंगे कि real number को हम number line पर किस तरह से indicate कर सकते हैं तो हमें पता है number line में middle पर हमें 0 मिलता है और 0 के right side पर हमें positive numbers मिलते हैं और 0 के left side पर हमें negative numbers मिलते हैं तो अगर हमें directly कोई single number दिया हो जैसे अगर हमें given हो कोई 3 को number line पर represent करिए तो हम यहां से 0 से लेकर के 3 तक का point देखेंगे और यह 3 units को indicate कर रहा है पर अगर हमें decimal number given हो representation के लिए तो decimal number को हम किस तरह से number line पर represent करेंगे चैसे suppose small लीजिये हमें given हो 2.165 और इसे हमें number line पर represent करना हो तब हम उस condition पर इसे किस तरह से represent कर सकते हैं यह हम आज की class में study करेंगे साथ ही हम यह देखेंगे कि जो rational number होंगे मतलब जो repeating nature के repeating and non-terminating decimal number होंगे उसे भी हम किस तरह से number line पर represent करेंगे तो इसे समझने के लिए एक example लेते हैं और उसके बाद उसे हम समझने तो सबसे पहले देखिए एक example हम लेते हैं 2.665 जो हमारे book में भी दिया हुआ है और इस number को हमें number line पर represent करना है तब हम किस तरह से करेंगे तो सबसे पहले यहाँ पर हमें 0 मिल रहा है suppose यहाँ पर 1 मिल रहा है यहाँ पर 2 है and 3, 4 यह positive numbers है और इस side पर हमें negative numbers मिल रहा है 2.665 तो 2 से हमें पता चल गया कि यह 2 के बाद के कुछ numbers है तो मतलब यह हमें 2 और 3 के बीच में मिलने वाले numbers है क्योंकि यह 2 से greater है बट 3 से smaller number है तो अब अगर हम इस 2 और 3 के बीच को ही यहाँ पर ले ले और इसे अलक से draw करें तो हम इसे किस तरह से draw कर सकते हैं देखिए तो यहाँ पर suppose मानने जिए 2 है और यहाँ पर हमें मिल रहा है 3 तो 2 और 3 के बीच भी हम इसे 10 parts में divide कर सकते हैं 2.1, 2.2, 2.3, 2.4, 2.5, 2.6, 2.7, 2.8, 2.9 and then 3 यह हमें इस तरह से मिल जाएगा जब हम इसके बीच को different parts में divide कर लें अब इसमें से किस part के नजदीक हमें हमारा result मिल रहा है यह आप देखके बता सकते हैं तो यह मिल रहा है 2.6, अगर हम इसके point के one place तक ही से देखें तो यह हमें मिल रहा है 2.6, तो 2.6 इसमें हमें यहाँ पर मिल रहा है तो यह हमें पता चल गया कि यह इस point के आसपास है अब 2.6 के बाद 6.5, मतलब यह 2.6 और 2.7, इन दोनों number के बीच का कोई digit है अब फिर से हम क्या करेंगे, इतने part को लेकर के इसे elaborate करके हम बराएंगे तो यह हमें किस तरह से मिलेगा देखें अगर हम यहाँ पर right side पर ले लें 2.6 और left side पर ले लेंगे 2.7 और उसके बाद इसे elaborate करते हैं तो यहाँ से हम इसे 10 parts में divide कर सकते हैं फर्स्ट पार्ट हमें मिल जाएका 2.61, सेकेंड हमें मिल गया 2.62, 2.63, 2.64, 2.65, 2.67, स्वारी 6.6, 2.67, then 2.68, then 2.69, and then 2.7 यह हमें इस तरह से मिल गया, जब हम इतने parts को elaborate करके, इनके बीच के place को 10 parts में अगर divide करके बनाते हैं अब उसके बाद देखें, अगर हमें जो हमारा question दिया हुआ है, इसे point के two places तक देखें, तो यह हमें मिल रहा है 2.66, तो 2.66 हमें यहाँ पर मिल रहा है, this point is 2.66, और अगर हम यहाँ से देखें, तो 2.66 के बाद हमें क्या मिल रहा है, 5, मतलब हमें हमारा जो result है, वो 2.66 और 2.77 के बीच में मिलेगा कहीं पर, ठेक है, तो फिर से इसे draw करिए, तो जब हम इसे फिर से draw करेंगे, तो यह मिल गया 2.66, फिर इसके बाद 2.661, 2.662, 2.663, 2.664, 2.665, 2.666, और ऐसे करते हुए, लास्ट में हमें मिल जाएगा, 2.67, ओके, फिर हमारा जो result है, that is 2.665, यह हमें मिल रहा है, इस point बर, ठीक है, तो यहां से देखिए, 2.665 हमें मिल गया, तो यह जो location है, वो उसकी adject location हमें मिल रही है, तो अगर हम यहां पर ही इसे दर्शाना चाहें, जो हमारी main number line है, तो यहां से देखिए, 2.3, 2 और 3 के place को हमने 10 parts में divide किया, तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10, 10 parts में इसे divide कर लिए, हमें चाहिए 2.6, मतलब इसका 6th place, तो यह हो गया इसका 6th place, ओके, आप इसके बाद इस 6 और इस 7 के बीच के place को हमने फिर से 10 parts में divide किया, फिर उसके बाद फिर से 10 parts में divide किया, तो इतने जगा के location को हम उस तरह से indicate नहीं कर सकते, तो इसलिए हम यह पता कर लेते हैं, कि इन दोनों के बीच में हमें हमारा result मिलेगा, और यहां पर इसके बीच में एक point को हम इस तरह से locate कर देंगे, and this point results 2.665, ओके, तो इस तरह से हम किसी भी decimal number को number line पर represent करते हैं, यहां पर हम क्या कर रहे हैं, visualize कर रहे हैं, मतलब अब एक तरह से हम यह समझ सकते हैं, कि हमने इतने part को बढ़ा किया, फिर इतने part को बढ़ा किया, फिर इतने part को बढ़ा किया, तो इसलिए इस process को हम कहते हैं process of successive magnification तो representation का किसी भी number line पर ये जो method है it's called process of successive magnification तो अगर हमें exam में ये question आ जाए कि process of successive magnification से हमें इस point को number line पर locate करना है तो वो भी same process है और अगर हमें direct दे दिया जाए कि हमें किसी भी इस तरह से decimal number को number line पर represent करना है तो वो भी यही method है हम दोनों ही cases पर यही method apply करेंगे next example देखिए हमें यहाँ पर given है 5.37 bar 7 पर ही केवल bar है और हमें इसे number line पर represent करना है तो इसे हम लिख सकते हैं 5.377777 ओके क्योंकि यहाँ पर 7 पर बार है मतलब यह बार बार repeating nature का है तो 5.37 तो यहाँ पर 5 है तो यह 5 से greater number है क्योंकि 5.something हमें मिल रहा है पर यह 6 से smaller है तो इससे हम यह बोल सकते हैं कि यह जो number है वो 5 और 6 के बीच में लाए करेगा ठीक है तो अगर हम इसके बीच के 10 parts में divide कर दे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and 10 तो यहाँ पर यह मिल गया 5.1, यह मिल गया 5.2, यह मिल गया 5.3, यह हमें मिल गया 5.4, 5.5 हमें यह मिल गया 5.3, तो 5.3 इस point पर हमें मिल गया 5.3 के बाद क्या है 7, 7, 7 और 5.3 के बाद यहाँ पर आ गया 5.4, मतलब यह हमें इन दोनों point के बीच में कहीं पर मिलेगा हब उससे find करने के लिए फिर से elaborate करते हैं, तो यहाँ पर हम लेते हैं 5.3 और इसे लिखते हैं, तो यह मिल गया 5.31, 5.32, 5.33, 5.34, 5.35, 5.36, then 5.37, 5.38, 5.39 and 5.4 यह values मिल गए, अब उसके बाद 5.37 हमें मिल रहा है, तो 5.37 इस point पर 5.37 के बाद अगें हमें 7 मिल रहा है, तो यह हमें मिल गया गा 5.37 and 5.38 के बीच पर, ठीक है, फिर से हम इसे elaborate करते हैं, तो यह मिल गया 5.37, 5.371, 5.372, 5.373, 374, 375, 5.376, 5.377, 5.378, यह point मिल गया? ओके, तो यहां पर 5.377, यह चाहिए, 5.377 हमें यहां पर मिल रहा है, फिर इसके बाद मिल रहा है 5.378, तो यहां पर इन दुनों point के बीच में हमें हमारा location मिलेगा, फिर से इसे elaborate करेंगे, तो यह मिल जाएगा हमें, 5.377, और 5.378, यह जो middle का point है, यह हमें मिल रहा है 5.3775, 5.3776, और 5.3777, तो यहां पर से यह जो हमारा point है, 5.377, यह हमें locate करना था, और हम इसे इस तरह से locate कर सकते हैं, अगर हम directly यहां पर उसे बताना चाहें, तो हम यहां पर से इसका कहीं पर point indicate कर सकते हैं, NCRT 1.4 का first question देखिए, हमें given है, visualize 3.765 on number line, using successive magnification, successive magnification की help से, हमें 3.765 को number line पर represent करना है, तो हम इसे इस तरह से represent करेंगे, मैंने इसे पहले से बनाया हुआ है, किस तरह से बनाएंगे देखिए, सबसे पहले हम number line पर numbers बनाते हैं, यह positive में numbers given हैं, इसलिए मैंने positive direction को draw किया है, अब 3.765, मतलब यह 3 से greater number है, पर यह जो number है, वो 4 से smaller number है, ओके, मतलब यह 3 और 4 के बीच में कहीं पर lie करेगी, अब अगर हम 3 और 4 के बीच के part को elaborate करके यहां पर बनाते हैं, तो इसके बीच में हमें 10 parts मिल जाएंगे, 3.1, 3.2, 3.3, 3.4, 3.5, 3.6, इस तरह से, हमें given है 3.7, मतलब हमें 3.7 वाले part को देखना है, पर 3.7 के बाद भी हमें given है 6.5, मतलब 3.7 से greater, बट 3.8 से smaller number हमें चाहिए, तो इसलिए हम क्या कर रहे हैं, इनके बीच के part को फिर से elaborate करते हैं, तो जब इसे हम फिर से elaborate करेंगे, तो हम 3.7 और 3.8 लेते हैं, और इनके बीच के part को 10 parts मिल डिवाइट करते हैं, तो 3.71, 3.72, 3.73, 3.74, 75, 76, 77, हमें यहाँ पर given है 7.6, तो हमें 7.6 वाले part को लेना हैं, पर इसके बाद भी 5 हमें दिया हुआ है, मतलब 7.6 वाले part का आधा, 3.76 और 3.77 इसके बीच का middle part हमें मिलेगा, पर उसे भी दर्शाने के लिए हमने इसे elaborate कर लिया, तो यह जो point है, वो exactly हमें 3.765 की value given है, पर अगर हम इसे इस number line पर draw करना चाहिए, ठीक है, तो आप इसे इस तरह से sequence में बनाईएगा, कि अगर हम यहाँ से यहाँ तक line खीचें, जैसे इस तरह से अगर हम खीचें तो हमें एडजेक्ट वो value मिलनी चाहिए, जैसे हम यहाँ से यहाँ तक line इस तरह से खीचते हैं, ठीक है, तो यह जो value है, यहाँ से, next question देखिए, हमें given है 4.26 bar, इसे हमें decimal के 4 places तक represent करना है, इसलिए हमें इसे लिख लिया 4.2626, अब 4.something values है, मतलब यह 4 और 5 के बीच में लाए करेगी, अगर हम इसे elaborate करें, तो यह मिल गया 4, और 4 और 5 के बीच के places को हम 10 parts में divide करेंगे, तो यह मिल गया 4.1, 4.2, 4.3, 4.4, up to 5, 4.2, यहाँ पर देखिए 4.2 है, मतलब 4.2 और 4.3, इनके बीच में हमें यह value मिलेगी, क्योंकि यह eject अगर 4.2 रहता, तो हम यहाँ पर इसे stop करते, पर यह 4.2626 है, तो इसलिए हम 4.2 और 4.3, इनके बीच के places को फिर से 10 parts में ले रहे हैं, तो 4.21, 4.22, 2.3, 2.4, 2.5, 2.6, तो decimal का second place देखिए 6, मतलब हमें यह मिल गया 4.26, पर उसके बाद भी क्या है, 2.6 again, तो फिर से हम 4.26 और 4.27, इनके बीच के place को elaborate करेंगे, क्योंकि 4.26, 2.6, 4.26 और 4.27 के बीच में हमें मिलेगा, क्योंकि यह जो value है, वो 4.27 से smaller है, और 4.26 से greater है, फिर से अगर इसे elaborate करेंगे, तो 4.26 और 4.27 हमने लिया, और 10 parts में से divide किया, 4.261, 4.262, 4.263, 264, 265, 263, इस तरह से हम इसे करेंगे, तो यहां पर 4.262, फिर से हमें इसका third place मिल गया, और उसके बाद, यहां पर अगला step क्या मिल रहा है, 4.263, पर हमें 2626 जाहिए, तो फिर से इसके बीच के part को हमें लेना पड़ेगा, और elaborate करना पड़ेगा, तो जब करेंगे, तो यहां पर जाकर हमें मिल रहा है, 4.2626, 4.262 और 4.263 इनके बीच में, तो यहां पर हमें मिल गया, 4.2626, अब मैंने आपको पिछली को स्टिंट में बगाया था, कि किस तरह से हमें इसे, नीचे से उपर तक के लाइन से मिलाना है, ताकि हम, जो हमारा नंबर लाइन है, उसमें इस पॉइंट को रिप्रेजेंट कर सकें, तो जब हम इस तरह से खीचेंगे, तो यहां पर का पॉइंट हमें मिल रहा है, यहां पर, मतलब 4.262 और 4.263 के बीच में, हमें यह जो पॉइंट है, वो 4.2626 इंडिकेट कर रहा है, इसी तरह से और उपर जाएंगे, यहां पर हमें वेल्यू मिली, 4.26 और 4.27, इनके बीच में एक पार्ट है, जहां पर हमें 2626 वेल्यू मिलेगे, फिर से करेंगे, तो यहां पर हमें मिल रही है, 4.2 और 4.3 के बीच में, यह जो पॉइंट है, वो हमें 4.2626 वेल्यू मिलेगे, और फिर आगे जाएंगे, तो यहां पर हमें हमारा पार्ट मिल रहा है, 4 और 5 के बीच में, यह जो adject value है यह 4.2626 value को indicate करेगे ठीक है तो किसी भी number को चाहे वो recurring number हो या non recurring number हो हम number line पर इस तरह से उसे represent कर सकते हैं next class में हम study करेंगे कि किस तरह से हम real number पर different operation perform करते हैं चाहे वो real number rational number हो या irrational number हो हम उन पर addition, multiplication, division या operation किस तरह से perform करेंगे